स्कूटर कीमत 40,000 रूपए जी हां दूसकों बताते हैं नया इलेक्क्रिक आ चुका है गरिभों के लिए जो लोग गरिब है उनके लिए जोरस बहुत ही सस्था इलेक्रिक आ चुका है एक पर फोल चार्ज करेंगे 120 किलोमेटर से जादा का माइलेज देगा कीमत मात्र 40,000 रुपए है जी हां दोस्तों मात्र 40,000 रुपए में ये गाड़ी आपको मिल रहा है तुरंत फटा-फट जो इसको खरी लिए दिये आई जानते हैं कौन सी कमपनी की है सरकार कितना सब्सीडी दे रही है और आप आप कहां कहां इसका जो है मात्र 120 फुल चार्ज करने के बाद 120 किलोमेटर के रेंज है मात्र इसकी कीमत 40,000 रुपए जी हां दोस्तों कीमत इतना कम रखा है मात्र 40,000 रुपए आप करीबों के लिए जो है सस्ता इलेक्रिक अस्कूलर आ चुका है आईए इसके बारे में हम लोग यहां पर जानते हैं तो बात करते हैं दोस्तों तो एक अच्छे फीचर्स के साथ जो है कम बजट वाला इलेक्रिक अस्कूलर खैदने के लिए सब चा रही है जिन में से एक कमपनी है कमाकी प्राइवेट लिमिटेड कमपनी है जो भारत में अपने इलेक्रिक अस्कूलर को ले करके काफी महसूर है कमाकी कमपनी जो है गरीबों के बजट कर जो है इलेक्रिक अस्कूलर लॉंच कर चुकी है जिन में से एक इलेक्रिक अस्कूल स्कूटर इसका पुरा नाम है जो बिल्कुल गरीबों के लिए लौंच किया गया है आगे हम लोग बात करते हैं दोस्तों गाड़ी के बारे में तो कौमाकी एक्स जी टी एक्स वन इलेक्टिक स्कूटर जो है कंपनी का बेस्ट सेलिंग इलेक्टिक स्कूटर है जो पांच अलग अलग वेरियंट के साथ जो है उपलब्द है इन में से 48 बोल्ट का आता है 28 एच का आता है 2400 रुपए है वहीं इसके जो है टॉप वेरियंट की बात करें तो 78,920 रुपए है जो सिंगल चार्ज में 120 किलोमेटर की रेंज दे रहा है तो कम से कम कीमत वाला की बात किया जाए तो 47,400 रुपए में आपको इलेक्टिक स्कूटर मिल रहा है आगे हम लोग बात करते हैं गाड़ी के बारे में दुस्तों तो कमा की XGT X1 जो है टेलियसकॉपिक फ्रंट सस्पेंसर मिल जाएगा इसमें एंटी ठेप लॉक सिस्टम मिल जाएगा बड़ा भूट स्पेस मिल जाता है एक स्मार्ट डैस बोर्ड मिलता है वहीं इसमें दि 167 से जाएगंगर 800 किलो मिल जाता है तो कीमत बढ़ilt हो जाता है करीबन 60 mm के पर आफ आंत गण के लाग होंजाँ हो कि आप कौन सा वेरियंट ले रहे हैं आप इनका नॉर्मल वेरियंट ले रहे हैं या फिर टॉप वेरियंट हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा चलिए आज की बुर्द सब्सक्राइब करते हैं तब तक के लिए जैहिंग जैभारत